रोंगटे खड़े कर देने वाले भारत और अफ्रीका के बीच खेले गए मुकाबले में लगभग अपनी टीम को जीत की चौखट पर पहुंचने वाले Klaasen हार के बाद काफी ज्यादा भावुक हो गए। उनको देखकर ऐसा लग रहा था कि शायद हार का सबसे ज्यादा दुख उन्हें ही था। इसका बड़ा कारण यह भी था क्योंकि उन्होंने सबसे तेज बल्लेबाजी कर अफ्रीका को जीत के पास पहुंचा दिया और उसके बाद अचानक जब अंत में अफ्रीका की टीम हारी तो उन्होंने खुद अपनी जुबान खोलते हुए रोहित शर्मा और जसप्रीत बुमराह के लिए कुछ ऐसा कहा जिसे आप भी हैरान रह जाएंगे। तो चलिए बताते हैं पूरी खबर के बारे में, लेकिन अगर आप भी भारत की जीत से खुश हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। बता दें कि भारतीय टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए एक सौ छिहत्तर रन बनाए थे। विराट कोहली ने शानदार छिहत्तर रन की पारी खेली थी। जवाब में अफ्रीका की टीम जब बल्लेबाजी पर आई थी, शुरुआत में दो विकेट तो जल्द गिर गए थे और उसके बाद लग भी ऐसा रहा था कि भारत आसानी से मैच में जीत हासिल कर लेगा, लेकिन डिकॉक और Klaasen ने पारी को आगे बढ़ाया। बता दें कि इतनी खतरनाक बल्लेबाजी देखने को मिली थी Klaasen की तरफ से कि भारत की झोली से मुकाबला पूरी तरह से निकल चुका था। पांच ओवर में सिर्फ जीत के लिए तीस रन की जरूरत थी। सभी ने उम्मीदें छोड़ दी थी और उसके बाद सिर्फ रोहित शर्मा ही ऐसे थे जिन्हें अभी भी उम्मीद थी कि टीम कुछ कर सकती है। ऐसे में गेंदबाजी पर आई बुमराह ने सिर्फ यहां पर चार रन का ओवर दिया। चार ओवर में छब्बीस की जरूरत थी। हार्दिक ने यहां पर Klaasen का विकेट लिया और शानदार गेंदबाजी भी कराई। मैच यहां से बनना शुरू हो गया क्योंकि तीन ओवर में जीत के लिए तेईस रन की जरूरत थी। ऐसे में गेंदबाजी पर आए दोबारा बुमराह, जिन्होंने यानसन को बोल्ड किया और इस ओवर में सिर्फ दो रन दिए। दो ओवर में इक्कीस रन की जरूरत थी। अर्शदीप का यहाँ अच्छा ओवर देखने को मिला, उन्होंने पांच रन दिए और उसके बाद हार्दिक ने अंतिम ओवर में जब सोलह रन जीत के लिए चाहिए थी तो पहले ही गेंद पर मिलर को कैच आउट कर दिया। सूर्य ने हैरतअंगेज कैच पकड़ा और टीम को जीत दिलवा दी। हार के बाद Klaasen का बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने कहा, काफी ज्यादा दुख हो रहा है कि अपनी टीम को जीत के पास पहुंचने के बावजूद भी टीम हार गई। मैंने पूरी कोशिश करी थी अपनी टीम को जीत दिलाने की और लगभग अपने इस मकसद में कामयाब भी हो गया था क्योंकि हमें पता था अंत में बुमराह के ओवर हैं और वह हमारे ऊपर भारी पड़ सकते हैं, इसलिए मैंने मैच को पहले ही फिनिश करने की कोशिश करी थी और अक्षर पटेल के ओवर में चौबीस रन लगाकर पूरी तरह से जीत के करीब पहुंचा दिया था। लेकिन मैं मानता हूं रोहित शर्मा की कप्तानी और बुमराह की गेंदबाजी हमारी टीम की हार का कारण बनी। रोहित ने उम्मीद नहीं छोड़ी, वह बेहतर कप्तान है। उन्होंने बुमराह को गेंदबाजी पर बुलाया, जिन्होंने सोलहवां ओवर अच्छा डाला और उसमें सिर्फ चार रन दिए। प्रेशर हमारे ऊपर बढ़ रहा था। मैंने हार्दिक को कमजोर समझ उनमें बड़ा शॉट खेलने का प्रयास किया, लेकिन गेंद बल्ले का किनारे लेते हुए चली गई। बुमराह ने दबाव बना लिया था। इसके अगले ओवर में भी उन्होंने दो रन दिए। रन रेट काफी ज्यादा चढ़ गया और रोहित की खतरनाक कप्तानी भी रही। उन्होंने अर्शदीप को गेंदबाजी पर बुलाया। मिलर के ऊपर दबाव बन चुका था क्योंकि दूसरे हाथ से रन नहीं बन रहे थे और यह पूरी रणनीति रोहित ने बनाई थी। रोहित बुमराह दोनों मास्टरमाइंड थे हमारी टीम को जीता हुआ मुकाबला भी हरवाने में। इस तरह से Klaasen ने हार के बाद अपनी बात कही। लेकिन आप सभी टीम इंडिया की जीत को दस में से कितने नंबर देंगे, comment सेक्शन में बताइए।